कल का और परसों का दिन स्टॉक मार्केट के पर्सपेक्टिव से काफी क्रिटिकल है, नाजुक है। बोलते ना या तो आर हो जाएंगे नहीं तो पार हो जाएंगे। और मार्केट भी अपने एक पुराने सपोर्ट, जो इसने सपोर्ट बनाया था नाइन्थ एट सितंबर के आसपास का, 24,800 के आसपास का, टेक्निकली भी मार्केट अपने पहले इंपॉर्टेंट सपोर्ट के आसपास है। और मार्केट के इवेंट वाइज भी कल और परसों के दिन काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि हमारे सामने कल है हरियाणा इलेक्शन के रिजल्ट और परसों है आरबीआई की पॉलिसी। ये दोनों ही इवेंट ऐसे हैं जिनका अगर तीन महीने पर्सपेक्टिव में आप मुझे बोलोगे क्या इंपैक्ट होगा, मैं बोलूंगा कुछ नहीं, क्योंकि तीन महीने के पर्सपेक्टिव में ओवरऑल पिक्चर में हमें ऐसा कोई दिक्कत नहीं दिखती इन दोनों इवेंट की वजह से। पर अगर आप बोलोगे कि अनंत तीन घंटे या तीन दिन पे इनका क्या इंपैक्ट होगा, मैं कहूंगा बहुत ज्यादा, क्योंकि इमीडिएट सेंटीमेंट को सही और खराब करने में इनका इंपैक्ट हो सकता है। सबसे पहले आरबीआई की पॉलिसी की बात करते हैं। फेड की तरफ से इंटरेस्ट रेट रिडक्शन आ गया है और कमेंट्री काफी पॉजिटिव थी, जिसकी वजह से यूएस मार्केट चेरिश किया था। पहला ऑप्शन ये होता है कि आरबीआई भी यहां पे फेड को कॉपी करते हुए या तो इंटरेस्ट रेट रिड्यूस कर दे, नहीं तो सिग्नल दे दे कि भैया हम फॉलो करेंगे इंटरनेशनल मार्केट्स को, तो वो ओवरऑल मार्केट के लिए एक बार इमीडिएट शॉर्ट टर्म बेसिस पे एक रिलीफ देने वाला काम हो जाता है। ये परसों का इवेंट है। नहीं ऑन द कॉन्ट्ररी होता है तो डेट मार्केट और इक्विटी मार्केट दोनों में आपको नेगेटिव मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। और कल रिजल्ट की बात करें ना, जो सेंटर में सरकार है वही एक स्टेट में सरकार बनाती है, तो ओवरऑल सरकार को एक पॉजिटिव स्ट्रेंथ मिलती है या पॉजिटिवनेस का महसूस होता है। क्या इसका ओवरऑल इंपैक्ट हो जाएगा तीन महीने तीन साल की पिक्चर में? नहीं। पर क्या इमीडिएट शॉर्ट टर्म इंपैक्ट के लिए काफी है? I will say yes. और कितना काफी है? I would say कि इसका इंपैक्ट होगा 300 से 350 पॉइंट ऑन पॉजिटिव और नेगेटिव साइड। बाकी आप सभी समझदार हैं, आपको क्या लग रहा है? वैसे देखा जाए तो अभी तक जो एग्जिट पोल आए वो ये बता रहे हैं कि बीजेपी जो अभी एग्जिस्टिंग सरकार है सेंटर में, उनको थोड़ा सा अपसेटिंग हो सकता है, उनके लिए खराब रिजल्ट आ सकते हैं हरियाणा में। आपको क्या लग रहा है मुझे कमेंट कर दीजिएगा। और क्या माइंडसेट हो रहा है, क्योंकि मैं हरियाणा से हूं नहीं, मैं ऑब्वियसली वहां पे ट्रैवल करता हूं रेगुलरली, बिकॉज दिल्ली गुड़गांव हम लोग ट्रैवल करते रहते हैं, वहां के लोगों से बातचीत होती है। पर फिर भी आप में से काफी लोग वहां के हैं, वहां पे ऑन ग्राउंड क्या चल रहा है मुझे कमेंट करिएगा, और जो भी चल रहा है उसके पीछे का कारण क्या है उसे भी कमेंट करिएगा, थोड़ा सा आइडिया लगे कि क्या माहौल बन रहा है। हमारी एक कम्युनिटी है, आप और हम साथ में, तो साथ में चलो कुछ डिस्कशन करते हैं। तो ये सिंपल सी बात है, ओवरऑल मार्केट थोड़ा सा हो रखा है नेगेटिव। मैं तो ये कहूंगा कि अगर इवन अपसेटिंग भी नहीं हो और क्लोज फाइट भी हो जाए तो उसको भी मार्केट शायद पॉजिटिव ले सकता है, बिकॉज टेक्निकली मार्केट एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के आसपास बना हुआ है। देखना काफी इंपॉर्टेंट होगा। पर अगर रौंदा जाता है और एकदम खराब आता है और एकदम अगेंस्ट डिसीजन आता है तो ऑब्वियसली वहां पे हमें नेगेटिव मिल जाएगा, थोड़ी नेगेटिवनेस बढ़ जाएगी। और फिर अगला टेक्निकली इंपॉर्टेंट सपोर्ट आता है अगस्त के आसपास का लो, जो फोर्थ और फिफ्थ अगस्त के आसपास बना था, टेक्निकल लेवल्स पे बनता है 23,900, जो मार्केट के लिए अब nifty के बेसिस पे इंपॉर्टेंट हो जाएगा।
nifty के कंपैरिजन में bank nifty की ज्यादा पिटाई हो रही है, bank nifty ज्यादा टूट रहा है और bank nifty से भी ज्यादा टूट रहे स्मॉल कैप और मिड कैप। ये सीक्वेंस आपको याद होगा, हमने पहले भी डिस्कस कर रखा है। अब टेक्निकली मार्केट क्या कह रहा है, आ जाइए स्क्रीन पे चीजों को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले अभी की सेलिंग का सबसे मेन कारण है एफआईआईएस। एफआईआईएस को लग रहा है कि चाइना स्ट्रक्चरली इंपॉर्टेंट हो सकता है, वहां पे शायद पैसा फ्लो हो रहा है और यहां पे आपको डेली एफआईआईएस की तरफ से दस दस हजार, पंद्रह पंद्रह हजार करोड़ की सेलिंग मिल रही है जो नेगेटिव हो रहा है। डीआईआईएस बाय कर रहे हैं, पर ये तो कैश मार्केट की सिचुएशन हुई। अगर आप ऑप्शंस का डेटा देखोगे, फ्यूचर्स का डेटा देखोगे तो अच्छी खासी बिकवाली हो रही है एफआईएस की तरफ से। इस कंप्लीट सीरीज की स्टार्टिंग में एफआईएस काफी लॉन्ग थे, अब फाइनली उनकी लॉन्ग की पोजीशंस काफी कम हो गई है और अब फाइनली एक ऐसे सिचुएशन में एफआईएस आ गए कि वो रीजनेबल सिचुएशन है, तो ये बेटर भी है मार्केट के लिए और ये मस्ट नीडेड करेक्शन भी था, कारण कुछ भी हो। जहां तक बात रही चाइना वाली बात की, मैं ये पर्सनल एक्सपीरियंस से ये कह सकता हूं कि आज से एक साल बाद आप देखोगे ना तो ये जो चाइना के इमीडिएट आपको रिटर्न्स देखे जिसकी वजह से सब लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं, ये पॉइंट इतना वैलिड नहीं भी रहे तो आई वोंट बी शॉक। मैं कोई एक स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट नहीं बनाऊंगा यहाँ पे क्योंकि अभी सिचुएशन क्लियर नहीं है। चाइना कैन बाउंस बैक, पर क्या चाइना इंडिया का आउट परफॉर्म करेगा? थोड़ा सा पर्सनल बायसनेस के साथ I feel, क्योंकि वहां पे कुछ भी हो सकता है। मतलब वहां का सबसे अमीर आदमी भी कभी गायब हो जाता है और किसी को कुछ पता नहीं चलता जब इतना ज्यादा कंट्रोल किया जाता है। ऑल्दो वो लोग जो अब जो स्टेप ले रहे हैं वो पॉजिटिव है चाइना की इकोनॉमी और stock market के पर्सपेक्टिव से, पर क्या लॉन्ग टर्म में ये कंटिन्यू रह पाएगा, थोड़ा सा डाउटफुल रहता है। तो इसलिए मैं पर्सनली इतना ज्यादा चाइना को लेकर पॉजिटिव नहीं हूं आज के दिन। पर हाँ, चाइना में bounce back I was also expecting because 10 साल की अंडर परफॉर्मेंस थी, थोड़ा सा बाउंस बैक वहां पे बनता है। ओवरऑल अगर हम इंडियन मार्केट की बात करें तो आप यहाँ पे चेकआउट करेगा, अभी बस अगले एक मिनट में मार्केट क्लोज भी होने वाला है। पर ओवरऑल ट्रेंड अगर वीकली कैंडल पे देखोगे तो ऑब्वियसली नेगेटिव था। आज भी वो ट्रेंड नेगेटिव continue रहा बिकॉज मार्केट ने 50 डे मूविंग एवरेज के नीचे की क्लोजिंग दी है। जब भी मार्केट 50 डे मूविंग एवरेज के नीचे की क्लोजिंग दे, आपको संभलना जरूरी होता है। इवन ये 50 डे मूविंग एवरेज की जो लाइन होती है ना, वो अल्ट्रा शॉर्ट टर्म मतलब दिन का ट्रेंड पता करने में भी 15 मिनट पे काफी यूजफुल होता है। आज भी अगर आप चेकआउट करोगे तो ये देखो रिवर्सल आपको 50 डे मूविंग एवरेज की लाइन से ही मिले। bank nifty में तो और इंपॉर्टेंट है कि मार्केट में एक समय ऐसा आया था जहां पे ऐसा लग रहा था कि यार मार्केट में बाउंस बैक आ रहा है और शायद इसे क्लोज भी कर जाएगा पॉजिटिव और ग्रीन में भी कन्वर्ट हो जाए, पर यहीं से रेजिस्टेंस फेस करते हुए मार्केट नीचे वापस से फिसला, तो ओवरऑल ट्रेंड अभी नेगेटिव बना हुआ है। पर जहां पे मार्केट आज के दिन खड़ा है वहीं पे है मार्केट का इंपॉर्टेंट सपोर्ट। पर जिस तरीके से यहां पे सेलिंग हो रही है ना, इंपॉर्टेंट सपोर्ट के अलावा यहां पे किसी पॉजिटिव न्यूज की रिक्वायरमेंट है। एक बार डेड कैट बाउंस देने के लिए भी अब ऐसा प्रतीत हो रहा है। क्या सेलिंग अभी कंप्लीट हो गई है, मार्केट ट्रेंड वापस से पॉजिटिव हो गया? मैं बिल्कुल बात नहीं कर रहा। मैं अभी भी अगर आप शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म की बात करोगे तो जनरल मार्केट ट्रेंड अभी थोड़ा सा कॉशियस वाला बना हुआ है। इवन हमारे वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डेज बढ़ रहे हैं जिसकी वजह से मार्केट ट्रेंड अप ट्रेंड से न्यूट्रल आने के बहुत क्लोज है। आज का जस्ट मेरे को डेटा चेकआउट करना पड़ेगा। अगर आज के दिन के वॉल्यूम कल के दिन के वॉल्यूम से ज्यादा है तब तो आज का जनरल मार्केट ट्रेंड भी हमारा न्यूट्रल एक बार को आ जाएगा बिकॉज हमारे number of volume distribution days बढ़ चुके हैं। तो मार्केट ट्रेंड कहीं पे भी नहीं बदल रहा है, मार्केट ट्रेंड अभी भी कॉशियस है, रेदर नेगेटिव ही बना हुआ है। पर इस नेगेटिव मार्केट ट्रेंड में भी पहले हम सपोर्ट के आसपास है, यहां से मार्केट बार बार बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है, पर उसे किसी ट्रिगर की रिक्वायरमेंट है। वो कल पॉलिटिकल ट्रिगर होगा या परसों आरबीआई का ट्रिगर होगा मुझे नहीं पता, पर अगर ये वाला लेवल जो यहां पे डिसाइसिवली बना हुआ है ये टूटता है तो नीचे के 300-400 पॉइंट मतलब 24,400 मार्केट के लिए सीधा ओपन हो जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाता है, अगर मार्केट की फ्लैट ओपनिंग होती है तो ये दोनों बेस को हम ध्यान रखेंगे। नीचे की साइड चौबीस सात सौ, ऊपर की साइड ट्वेंटी फोर नाइन फिफ्टी, इसके ऊपर गया तो ही पॉजिटिव ट्रेड बनती है, इसके नीचे गया तो नेगेटिव ट्रेड, और ये हमारे लिए नो ट्रेड जोन हो जाता है बिकॉज यहां पे looking at the number of events जो हमारे लिए लाइंड अप है ये रिस्की एरिया टू ट्रेड बन जाएगा। तो इसके बेसिस पे काम होगा। अगर सिग्निफिकेंट गैप डाउन हो जाता है तो बहुत सिंपल सी सिचुएशन है, गैप डाउन होने के बाद अगर मार्केट में दो या तीन भी हॉल्टिंग कैंडल आ जाती है तब भी उनका मैं लो को स्टॉप लॉस मान के एक बार डेड कैट बाउंस के लिए प्ले कर जाऊंगा। ऑल्दो वहां पे स्टॉप लॉस सेट होने के चांस होते हैं, पर इसके लिए मैं प्ले कर जाऊंगा। गैप अप हो गया तो फिर हम इमीडिएटली कुछ नहीं कर सकते, पच्चीस हजार के क्रॉस होने का वेट करेंगे, पच्चीस हजार के ऊपर ही मार्केट में पॉजिटिवनेस या फिर नई ट्रेड इनिशिएट होगी। वरना अगर मार्केट गैप अप होता है तो सबसे ज्यादा चांसेस है, देखो गैप डाउन और फ्लैट ओपनिंग में तो आपके पास एक डायरेक्शनल मूव मिलने के चांसेस होते हैं, पर अगर हल्का फुल्का भी गैप अप हुआ ना तो दोनों साइड वॉलेटाइल करते हुए आपके खून पीने वाला दिन हो जाए कल के दिन, तो शॉक मत होइएगा, उसके ज्यादा चांसेस होते हैं। bank nifty भी अपने पहले इंपॉर्टेंट सपोर्ट के आसपास है, ये सपोर्ट ब्रेक हुआ 5250 तो सीधा नीचे 500 पॉइंट 49,500 पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट आएगा। तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट do and die वाला सपोर्ट है। इसके नीचे ये वाला सपोर्ट तो खैर मैं कहूंगा इतना स्ट्रांग भी नहीं है, ऑल्दो अगर आप डेली कैंडल पे देखोगे तो आपको दिखेगा कि यार यहाँ पे एक पुराना बेस बना हुआ है, पर जिस तरीके से यहाँ पे ये निकला था ना इस जगह पे, फिर यहाँ पे अगर ये वाला बेस पहला जो इंपॉर्टेंट बेस है ये टूटता है, देखिए यहाँ पे तो ये टूटेगा तो सही, जिस तरीके का मार्केट ट्रेंड बना हुआ है probability of breaking this down is high, पर एक बार पहले बाउंस बैक देके टूटे तो माहौल के लिए, ओवरऑल ट्रेंड के लिए, बिगर पिक्चर के लिए, एक महीने के पर्सपेक्टिव के लिए मार्केट में आपके लिए पॉजिटिवनेस होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। वरना तो फिर ये फ्री फॉल की सिचुएशन में आ जाएगा कि भैया यहां पे भी अगर हॉल्ट नहीं कर पाता इस लेवल के आसपास भी तो टेंशन बढ़ती है। वरना नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट 49,500 के आसपास का है, सीधा वो ओपन हो जाएगा। ओवरऑल मार्केट ट्रेंड में कल के दिन सबसे बेस्ट सिचुएशन ये होती है कि फ्लैट या फिर गैप डाउन हो जाए, इन दोनों सिचुएशन में एक बार रिवर्सल ट्रेड, पॉजिटिव साइड की ट्रेड मिलने के चांसेस ज्यादा होते हैं। यहां पे आपको मार्क कर लेना चाहिए ये वाला लेवल और नीचे की साइड ये वाला लेवल, ऊपर की साइड 50,800, नीचे की साइड 50,200। इसको थोड़ा सा नो ट्रेड जोन मानते हुए इसके ऊपर एक बार पॉजिटिव, इसके नीचे एक बार नेगेटिव, प्रोवाइडेड अगर गैप डाउन ही हो जाता है इस लेवल के आसपास और दो तीन कैंडल हॉल्टिंग कैंडल बनती है तो एक बार बाउंस बैक के लिए ट्राई करना कल के दिन बनता है। ओवरऑल ट्रेंड अभी भी नेगेटिव है। विक्स आप देखोगे तो फाइनली 15 के आसपास क्रॉस कर चुका है, विच इज फियरफुल. मार्केट में फियर बढ़ रहा है, ये मार्केट के लिए गलत है। मार्केट में नेगेटिव ट्रेंड के लिए ये सही होता है और अगर आप पॉजिटिव है, लॉन्ग है मार्केट में, तो ये आपके लिए नेगेटिव होता है।
फाइनली अगर आपने open for all Telegram channel join नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। इंटरनेशनल ट्रिगर्स और डोमेस्टिक ट्रिगर्स दोनों इंपॉर्टेंट होंगे। इंटरनेशनल मार्केट में अभी तक कोई भी करेक्शन स्टार्ट नहीं हुआ है। अगर वहां पे भी करेक्शन स्टार्ट हो गया तो जनरल मार्केट ट्रेंड जो अभी न्यूट्रल पे आया है वो डाउन ट्रेंड पे भी जाने की हिम्मत रखता है। ऑल्दो I know अभी लोगों को नेगेटिव होने की या नेगेटिव मार्केट की आदत नहीं है, मैं भी ज्यादा डरा नहीं रहा हूं because I don't think कि ये जो अभी चल रहा है सिचुएशन ये एक महीने या डेढ़ महीने तक चल जाएगा। पर यस, इमीडिएटली आने वाला हफ्ता थोड़ा सा कॉशियस रहने का, वॉलेटाइल होने का, दोनों साइड के मूव कैप्चर करने का। एक बार कल के लिए मैं बाउंस बैक की बात कर रहा हूं, पर उस बाउंस बैक में जैसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के आसपास पहुंचता है तो वहां से वापस से शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी ग्रैब करने का। हार्डकोर ट्रेडर का, जिनको ट्रेडिंग करनी आती है दोनों साइड, उनके लिए ये दिन काफी अच्छे होने वाले हैं। अगर आप सिर्फ वन साइडेड ट्रेड करना जानते हो, शॉर्ट करना जानते ही नहीं हो, तो कई बार आपके लिए सिचुएशन डिफिकल्ट हो सकती है। बाउंस बैक होगा तो उसमें शेयर कौन से इंपॉर्टेंट होंगे, मैं एक दो शेयर का आपको एग्जाम्पल देता हूं, जैसे कि रिलायंस फॉर एग्जाम्पल, मोटा भाई, ये इंपॉर्टेंट क्रिटिकल रोल प्ले कर सकता है। आपको इसके अलावा और कौन से लगते हैं कि कौन सा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, कमेंट करके बता दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत जाइएगा। Happy learning and I will see you very soon. Mutual funds में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड हमारी सर्विसेज चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कर लीजिएगा, आपको लिंक मिल जाएगा।